चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर जरूर क्लिक कीजिए तो आपको वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिलेगा आपके स्मार्टफोन पर। हेलो मेरे दोस्तों, विकास मेरे पिताजी के कजिन का बेटा है और अभी कुछ दिनों पहले वो हमारे घर हमें मिलने आया था। विकास की एज यही कोई 28 या 30 इयर्स होनी चाहिए और वो एक आईटी इंजीनियर है। अब यहाँ वहाँ की बातें करते करते डिस्कशन आ पहुंचा इन्वेस्टमेंट्स पर और बातों बातों में विकास ने कहा कि अगर इंडिया में अमीर बनना है तो Real Estate में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरे ऐसे कितने दोस्त हैं जिनके पिताजी ने Real Estate खरीदा था और आज वो एंजॉय कर रहे हैं। फिर विकास ने उसके फ्रेंड समीर का एग्जाम्पल दिया कि कैसे समीर के डैड ने 25 इयर्स पहले 20 लाख रुपीस इन्वेस्ट किए थे किसी प्रॉपर्टी में और अब उन्होंने उस प्रॉपर्टी को 1 करोड़ 8 लाख रुपीस में बेचा, यानी उनके पैसे 445% से बढ़ गए। लेकिन तब मैंने इंटरप्ट किया और कहा कि ये तो तुम एब्सोल्यूट रिटर्न बता रहे हो, ये जो प्रॉपर्टी अप्रिसिएशन हुआ वो तो 25 सालों में हुआ ना, विच मीन्स कि ये सी ए जी आर हुआ 7% का। अब ये रिटर्न तो हमें कोई भी फिक्स्ड रिटर्न जनरेटिंग प्रोडक्ट जैसे PPF, EPF, debt mutual fund या फिक्स्ड डिपॉजिट भी दे सकते थे। वेल, अब विकास तो सिर्फ अपना एक एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था और इस एक इंसिडेंस ने उसका ये परसेप्शन बना दिया कि असली पैसा तो Real Estate में ही बनता है, जस्ट बिकॉज 20 लाख के 1 करोड़ 8 लाख रुपीस मिले। यूजुअली हमारे एल्डर्स हमारा जॉब लगते ही हमें यही एडवाइस देते हैं कि बेटा प्रॉपर्टी खरीद लो, बट ये हम सबको पता है कि प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना इतना आसान नहीं है। और अगर हम प्राइम एरिया के बड़े ऑफिस स्पेस की बात करें तो इन प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट करना एक मिडिल क्लास इंसान के लिए इम्पॉसिबल है, एज इन प्रॉपर्टीज का प्राइस तो थाउजेंड्स ऑफ करोड़ में होता है। तो ऐसे में एक ऑप्शन जो रिटेल investors के पास होता है वो है REIT, that is real estate investment trust. So let's try to understand what is REIT, India में कौन से REITs लिस्टेड है, ये कैसे इन्वेस्ट करते हैं, इनमें इन्वेस्ट करके आप कितने रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इनमें इन्वेस्ट करके होने वाले प्रॉफिट्स पर कितना टैक्स देना होता है, एंड फाइनली क्या हमें इनमें इन्वेस्ट करना चाहिए। और ये सारी बातें समझे उससे पहले मैं हूं Bhaven, सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. So, अब तक Real Estate में इन्वेस्ट करने का सबसे बेस्ट ऑप्शन यही था कि या तो फिजिकल Real Estate खरीद लो या फिर उन कंपनीज के शेयर्स खरीद लो जो Real Estate सेक्टर से रिलेटेड है, जैसे कि cement companies, steel companies etcetera etcetera. लेकिन अब REITs भी एक और इमर्जिंग ऑप्शन है। इन्हें पहली बार यूएसए में इंट्रोड्यूस किया गया था 1960 में और आज ये दुनिया के कई सारे देशों में as an investment option available है। So what are REITs? They are somewhat similar to mutual funds और ये भी mutual funds की तरह डाइवर्सिफाइड होते हैं और ये कई सारी प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट करते हैं, विच मीन्स कि ये income producing real estate own करते हैं अक्रॉस द सेक्टर, जैसे residential properties, industrial units, office space, retail properties, mortgages and hotels. ये इन सारी प्रॉपर्टीज में से रेंटल इनकम अर्न करते हैं और डिविडेंड्स के फॉर्म में अपने investors को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। और investors जब REITs में इन्वेस्ट करते हैं तब उन्हें यूनिट्स एलोकेट किए जाते हैं। REITs स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड होते हैं, विच मीन्स कि इन्हें इजीली बेचा जा सकता है और ये लिक्विड होते हैं। mutual funds में अंडरलाइंड एसेट स्टॉक्स होते हैं जिन्हें इजीली बेचा जा सकता है, लेकिन REITs के अंडरलाइंड एसेट प्रॉपर्टीज होती है जो स्टॉक्स की तरह लिक्विड इन नेचर नहीं होती, लेकिन फिर भी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होने के कारण investors इनके यूनिट्स को इजीली बेच सकते हैं। REITs के लिए उनके प्रॉपर्टी पोर्टफोलियो को रेगुलरली वैल्यू करना कंपलसरी होता है और उनके एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू को कैलकुलेट करना होता है, और इसीलिए प्रॉपर्टी के प्राइसेस अप्रिशिएट होने के साथ-साथ investors के यूनिट्स की वैल्यू भी टाइमली मैनर में अप्रिशिएट होती है। So now let's try to understand the structure of REITs. लेकिन इसे डिटेल में समझे उससे पहले अगर आप ये समझना चाहते हैं कि आपको फ्यूचर में अपने पर्सनल फाइनेंशियल गोल्स जैसे रिटायरमेंट, घर खरीदना, कार खरीदना, वेकेशंस पर जाना, बच्चों की हायर एजुकेशन और मैरिज के लिए कितने पैसे चाहिए होंगे और आपको अभी से क्या करना होगा इन गोल्स को अचीव करने के लिए और कितने पैसे इन्वेस्ट करने होंगे, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। REITs के स्ट्रक्चर की बात करें तो REITs एक ट्रस्ट होता है जिसे एक real estate कंपनी स्पॉन्सर करती है और फिर ये ट्रस्ट एक एसपीवी यानी स्पेशल पर्पस व्हीकल फॉर्म करता है जिसमें इस REIT का कंट्रोलिंग स्टेक होता है और ये स्पेशल पर्पस व्हीकल इस ट्रस्ट के बिहाफ पर प्रॉपर्टीज होल्ड करता है। So for example X Y Z real estate company एक ट्रस्ट फॉर्म करेगी जिसे REITs कहा जाएगा और फर्दर ये REITs ट्रस्ट एक एसपीवी फॉर्म करेगा और ये एसपीवी REITs यानी ट्रस्ट के बिहाफ पर प्रॉपर्टीज ओन करेगा। इन प्रॉपर्टीज के पोर्टफोलियो को प्रोफेशनल फंड मैनेजर्स मैनेज करते हैं और इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेते हैं और फी चार्ज करते हैं। एंड हेंस REITs में इन्वेस्ट करके investors को प्रोफेशनली मैनेज पोर्टफोलियो का बेनिफिट भी मिलता है। सो, अब समझते हैं इंडिया में कुछ लिस्टेड रिट्स को। फिलहाल इंडिया में तीन लिस्टेड रिट्स है। Number one Embassy Office Parks, number two Mindspace Business Parks and number three Brookfield India Real Estate Trust. और ये तीनों रिट्स स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड होते हैं, लेकिन इनका ट्रेडिंग वॉल्यूम फाइव लाख से भी कम है, which is not that great. India में सेबी रिट्स को रेगुलेट करता है और इन रिट्स के लिए ये कंपलसरी है कि ये अपना portfolio, operational activity, distributions made to unit holders और बाकी सारी इंफॉर्मेशन टाइमली मैनर में डिस्क्लोज करे। और यूनिट होल्डर्स के जरूरत की सारी इंफॉर्मेशन ये अपने एनुअल रिपोर्ट और इनके वेबसाइट पर भी पब्लिश करते हैं। सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि रिट्स से investors कितना रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब अगर हम इंडिया में रेंटल यील्ड की बात करें तो ये काफी लो है। अगर हम एवरेज रेंटल यील्ड की बात करें तो ये ऑल ओवर इंडिया सिर्फ टू या थ्री परसेंटेज के बीच ही है। और फिर इसमें से अगर हम रिपेयर्स, टैक्स और मेंटेनेंस को निकाल दे तो ये यील्ड और भी कम हो जाती है। लेकिन कमर्शियल प्रॉपर्टीज का यील्ड रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के कंपैरिजन में थोड़ा ज्यादा है। और अगर हम तीन लिस्टेड रिट्स की बात करें तो इनके मेजॉरिटी एसेट्स कमर्शियल प्रॉपर्टीज में ही है और इन्हें ज्यादातर फॉर्च्यून 500 कंपनीज ने लीज किया हुआ है। रेगुलेशंस के हिसाब से रिट्स को अपना 80% इन्वेस्टमेंट उन प्रॉपर्टीज में ही करना होता है जो 100% कंप्लीटेड है और उनसे रेवेन्यू जनरेट किया जा सकता है। और अपने चार्जेस डिडक्ट करने के बाद इनके लिए ये कंपलसरी होता है कि ये अपनी 90% इनकम अपने यूनिट होल्डर्स को एज अ डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर दे at least twice in a year. Plus demand and supply के कारण प्रॉपर्टी के प्राइसेस अप्रिशिएट होने के कारण इनके यूनिट्स की एनएवी भी इंक्रीज होती है और investors कैपिटल गेन्स भी बुक कर सकते हैं। Let's look at this table to understand the returns from listed REITs in last few years. Embassy Office Parks REITs की लिस्टिंग 2019 में हुई थी और इनका अब तक का रिटर्न है अराउंड 10.6 परसेंटेज, जिसमें से 6.66% डिविडेंड है और 3.94% प्राइस अप्रिसिएशन से है। Mind space business park REITs की लिस्टिंग 2020 में हुई थी और इनका अब तक का रिटर्न है 17.24%, जिसमें से 5.92% is from dividends and balance 11.33 is from price appreciation. And Brookfield की लिस्टिंग 2021 में हुई थी और इनका अब तक का रिटर्न है 14.25%, जिसमें से 6.14% is from dividend and 8.11% is due to price appreciation. REITs के डिविडेंड रिटर्न्स जो कि ऑन एन एवरेज 6% है, इन्हें किसी भी फिक्स्ड रिटर्न इंस्ट्रूमेंट जैसे एफडी के साथ कंपेयर किया जा सकता है। And the best thing is कि ये रिटर्न्स इन्वेस्टर को इन्फ्लेशन से प्रोटेक्ट करते हैं एज इन डिविडेंड्स की अमाउंट रेंट्स और प्रॉपर्टी की प्राइस बढ़ने के साथ साथ बढ़ती जाती है। सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि रिट्स पर मिलने वाले डिविडेंड्स को और यूनिट्स को बेचने पर होने वाले कैपिटल गेन्स को टैक्स कैसे किया जाता है। अब ये शायद थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि इसे सिंप्लीफाई करके एक्सप्लेन कर सकूं। सो, पहले अगर हम यूनिट्स को बेचकर होने वाले गेन्स की बात करें तो अगर इन्वेस्टर यूनिट्स को तीन साल होल्ड करने के बाद सेल करता है विच इज लॉन्ग टर्म, तो होने वाले गेन्स पर टेन परसेंट का कैपिटल गेन टैक्स एप्लीकेबल होगा और फाइनेंशियल ईयर में होने वाले अप टू वन लाख रुपीस के गेन पर कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। और अगर इन्वेस्टर तीन साल के पहले यूनिट्स को सेल करते हैं तो होने वाले गेन्स पर फिफ्टीन परसेंट का short term capital gain tax applicable होगा। अब अगर हम डिविडेंड की बात करें तो रिट्स के द्वारा क्रिएट किए गए स्पेशल पर्पस व्हीकल यानी एसपीवी ने अगर कंसेशनल कॉर्पोरेट टैक्स के लिए ऑप्ट नहीं किया है तो एसपीवी जब प्रॉपर्टी से होने वाली इनकम को रिट्स ट्रस्ट को देता है तब एसपीवी इस इनकम पर ऑलरेडी टैक्स पे करता है। So to avoid double taxation in this case, REITs जब इन्वेस्टर को इनकम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो ये डिविडेंड इन्वेस्टर के लिए टैक्स फ्री होता है। और इंडिया में फिलहाल all the three listed REITs have not opted for the concessional corporate tax. और mutual funds और स्टॉक्स में फिलहाल डिविडेंड इज टैक्सेबल। तो क्या हमें रिट्स में इन्वेस्ट करना चाहिए? ऑल्दो रिट्स फिक्स्ड इनकम की गारंटी नहीं देते, लेकिन अब तक इंडियन स्टॉक एक्सचेंज में listed all the three REITs have given regular returns to their investors. Plus इन पर मिलने वाले डिविडेंड्स की अमाउंट रेंट्स और प्रॉपर्टी प्राइसेस बढ़ने के साथ साथ बढ़ती भी है, तो ये investors को इन्फ्लेशन से भी प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन फिलहाल इंडिया में रिट्स के बहुत ही लिमिटेड ऑप्शंस अवेलेबल है। प्लस इनके ट्रेडिंग वॉल्यूम्स ज्यादा नहीं होने के कारण इनमें फिलहाल ज्यादा लिक्विडिटी भी नहीं है। सो अगर इन्वेस्टर चाहे तो अपने पोर्टफोलियो का बहुत ही small portion as a diversification और रेगुलर इनकम कमाने के लिए इनमें इन्वेस्ट करने का सोच सकते हैं। रिट्स यूजुअली उन investors के लिए होता है जो रेगुलर इनकम एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन इनमें इन्वेस्ट करने से पहले investors को अपना सही ड्यू डिलिजेंस करके, जैसे REITs occupancy rate, tenants diversification, lease period, quality of assets, financial और अपना रिस्क एपेटाइट समझकर इन्वेस्ट करना चाहिए। अब I am sure कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने हर उस रिलेटिव को समझा पाओगे कि क्यों इन्वेस्टमेंट के लिए प्रॉपर्टी से ज्यादा इजी रिट्स में इन्वेस्ट करना होता है। हो सके तो लाइक कर दीजिएगा, और अपना फाइनेंशियल प्लान बनवाकर अपने फाइनेंशियल गोल्स कैसे अचीव कर सकते हैं ये समझना चाहते हैं तो WhatsApp कीजिए आपकी स्क्रीन पर आए हुए नंबर पर। हमारे चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर जरूर क्लिक कीजिए, तो आपको हमारे हर वेडनेसडे और संडे वाले वीडियोस अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिलेगा आपके स्मार्टफोन पर। आप हमारी website the art of wealth building पर भी विजिट कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप हमें हमारे Instagram पर भी the art of wealth building search करके फॉलो कर सकते हैं।